हेलो गाइज वेल्कम टू अनेदर वीडियो अप स्टॉक मार्के फ्रेंट इसकी पर लिमिटेट की ओर से सेप्टेंबर क्वार्टर की रिजल्ट आउट हो चुका है अनॉडिटेट स्टैंडलाउन कॉंसॉलिडेट दूगो रिजल्स आउट हो चुका है क्वार्टर हाफ य और जो कि यहां पर होगा गाइज राइट सीशू का कॉल होगा और यहां पर बताया क्या 27 नॉमबर से 27 नॉमबर के बीच में अलगी पेवल होगा नाइट सीशू को लेकर उसको टाइम टू टाइम पर मदब की अपडेट किया जाएगा तो हम लोग चलते कंपनी के रिजल करोड का लास्ट यह में 774 करोड का इंकम है इंकम कॉर्टर और कॉर्टर यह और दोनों में इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है एक्सपेंस 1067.6 करोड का लास्ट कॉर्टर में 1052.8 करोड का लास्ट यह में 746.5 करोड का एक्सपेंस हुआ था एक्सपेंसे में इंक्री चले इन quarter on quarter में average है नेट पॉफिट 32.9 के रोड का लास्ट कॉटर में 32.4 के रोड का लास्ट यह में 19.7 के रोड का पॉफिट है quarter on quarter only 50 lakhs का increase का लेकिन यह रॉन यह में बहुत अच्छी ग्रोथ किया है अगर हम EPS की बात करें 2.92 रुपिज का लास्ट कॉटर में 2.87 रुपिज का लास्ट यह में 1.85 रुपिज का EPS है quarter on quarter में average growth है year on year में बहुत strong jump हुआ है segment wise engineering products polymer products infrastructure projects और इन सभी से revenue जनरेट करता है quarter on quarter income profit इतना कोई खास increase नहीं हुआ लेकिन यह रॉन यह बहुत strong jump हुआ है इस लगास company अच्छी result पेश किया अगर share की बात करेंगे तो 526.6 रुपिज पे close किया था 4.4% का profit दिया था 5 दे में 1.1% का loss है वन मन्त में 11.8% का profit गास कल के दिन देखना है परफॉर्म करता है उसका recording decision लिजेगा तो हम लोग वेडियो का ही प्रेंट करता है अगर कोई doubt recommend box में पुछे मिलते हैं एक शोड़ों में दिलन बाबाद